हेलो साथियों, हेलो मेरे प्यारे सिस्टर, आज की इस वीडियो में एक और नई जानकारी, एक और नई अपडेट आपको दिखाने वाला हूं। साथियों, अगर आप भी बिहार में और स्वास्थ्य विभाग के अंतर्गत एक नई ANM की नर्स बनना चाहती हो या फिर ANM हैं तो बिल्कुल रूप से सोच समझ करके आप लोग को कार्य करना है। दोस्तों, वैसे ही एक घटना मैं आज दिखाने जा रहा हूं जिसमें पटना में ANM की जितने भी सिस्टर हैं यहाँ पर हंगामा खड़ा कर उठे हैं, यानी कि अपनी मांग को लेकर के यहाँ पर धरना प्रदर्शन कह सकते हैं या फिर वो अपने अधिकार की मांग कह सकते हैं, यहाँ पर कर रही है। क्या है पूरी डिटेल्स जानकारी हम आपको लेकर चलते हैं जानकारी की तरफ और दिखाते हैं। दोस्तों, अगर ऐसे होते रहेंगे तो ANM सिस्टर के साथ जो भविष्य में आने वाली समय है उसके साथ खिलवाड़ होना कह सकते हैं। दोस्तों, मैं आपको दिखा दूं आज का ये पेपर कटिंग, या फिर आप लोग देखेंगे प्रभात खबर आज के तो समझ में आ जाएंगी ये पूरी जानकारी। देखिए, यहाँ पर लिखा हुआ है Shershah medical research and training संस्थान के दो कर्मी हिरासत में। सबसे पहले Shershah medical research and training संस्थान कहाँ पर है? तो ये सासाराम की स्थित है। देखिए, पूरी जानकारी आपको समझना होगा तो क्लियर होंगे। देखिए, ANM अभ्यर्थियों को नहीं दिया गया एडमिट कार्ड, हंगामा और तोड़फोड़। चूँकि आप लोग को जानकारी होगा कि 15 फरवरी से इन लोगों को एग्जामिनेशन शुरू है, लेकिन इन लोगों को जब ये एडमिट कार्ड ही नहीं दिए जाएंगे तो फिर एग्जामिनेशन कैसे दे पाएंगे, सोचने वाली बात है। वैसे ही एक घटना है, यहाँ पर और भी स्पष्ट करता हूँ। यहाँ पर देख सकते हैं, आपको क्लियर बता दूँ कि गांधी मैदान, यहाँ पर देखेंगे गांधी मैदान क्षेत्र में पीर मोहानी के पास बुधवार को ANM अभ्यर्थी ने जमकर हंगामा किया। सासाराम के कॉलेज की एक कार के शीशे पर पथराव कर दिया। हंगामा बढ़ता देख मौके पर भारी संख्या में पुलिस बल पहुंच गया। जानकारी में क्या है मैं आपको दिखा दूं शॉर्टकट में। दोस्तों, जैसे कि आप लोग को मालूम होगा कि पंद्रह फरवरी से, सॉरी पंद्रह मार्च से ANM की जो यहाँ पर एग्जामिनेशन है वो स्टार्ट हो चुके हैं। इसी बीच जब एग्जामिनेशन देने के लिए जाएंगे तो एग्जामिनेशन सेंटर पटना में बनाया गया है। अब ये सेंटर जब पटना में बनाया गया है तो ये शेरशाह जो कॉलेज है, इंस्टीट्यूट है, स्कूल जहाँ पर ANM की भी ट्रेनिंग दिए जाते हैं, यहाँ के इंस्टीट्यूट के माध्यम से बहुत सारे कैंडिडेटों को ANM एग्जामिनेशन के लिए एडमिट कार्ड नहीं दिए गए। अब इन लोगों को कहा गया कि ये पटना में दो दिन पहले आप लोग को एडमिट कार्ड दिए जाएंगे सेंटर पर ही, तो ये लोग पटना पहुंचे, लेकिन जब यहाँ पर पहुंचे तो एक कार में दो स्टाफ थे, वो लोग इनके रिगार्डिंग बातचीत किए, लेकिन अंततः यही पता चला कि इन लोगों को एडमिट कार्ड नहीं मिलने वाला है। दोस्तों, यहाँ पर देखिए ये भी बात क्लियर है, ANM अभ्यर्थी काजल कुमारी ने बताया कि सुबह छः बजे से यहाँ कार्यालय के पास पहुँचे हुए थे। बाद में पता चला कि कार में बैठकर दो शख्स सुबह चार बजे से ही एडमिट कार्ड बांट रहे हैं।
उसके बाद दोस्तों इसमें क्या लिखा हुआ है कि एडमिट कार्ड मांगने पर भगा दिया गया, कहा कि आप लोग की परीक्षा बाद में होगी। और अभ्यर्थियों ने कहा कि एक ही परीक्षा दो बार क्यों ली जाएगी, तो अभ्यर्थी ने कहा कि उन्हें दो दिन पहले फ़ोन आया कि पूरे पैसा जमा कीजिए, एडमिट कार्ड सेंटर से आकर लीजिए। फिर मैसेज आया कि एडमिट कार्ड नहीं आया इसलिए एग्ज़ाम नहीं होगा, अब यह एग्ज़ाम अगले 2024 में लिए जाएंगे। यानी दोस्तों इस तरह से देखा जाए तो बिल्कुल रूप से इनके भविष्य के साथ आप खिलवाड़ ही समझ सकते हैं। चूँकि यहाँ पर एक बात और आप लोग पढ़ सकते हैं कि इस 100 में से 20 अभ्यर्थियों को ही एडमिट कार्ड आया। अब यहाँ पर 100 स्टूडेंट है लेकिन एडमिट कार्ड कितना, तो 20। दोस्तों अगर आप लोग यहाँ पर सोचेंगे तो कुछ पॉइंट आपको क्लियर दिखाई देंगे, मैं आपको बताता हूँ। देखिए अब ये जो इंस्टीट्यूट है किस तरह से एडमिशन ले रहे हैं, किस तरह से आगे की पढ़ाई करवा रहे हैं, जिसके कारण इन लोगों को 100 स्टूडेंट में से सिर्फ 20 कैंडिडेट को ही एडमिट कार्ड दिए जा रहे हैं। ऐसे में 80 स्टूडेंटों का एग्जामिनेशन तो इस वर्ष छूट गए। अब क्या है मामला पूरी डिटेल्स में, जब तक इनकी ऑफिशियली जानकारी अपडेट नहीं आ जाती है तब तक और भी क्लियर नहीं हो पाएंगे। लेकिन ये लोग एडमिट कार्ड को लेकर के यहाँ पर घेराव किए गए थे। चलिए दोस्तों और भी कोई खास जानकारी आएंगे तो बताऊंगा, लेकिन मैं आपको यहीं पर थोड़ा सा एक और जानकारी बता दूं। किसी भी इंस्टीट्यूट में, अ, एडमिशन लेने से पहले, खास करके वो प्राइवेट इंस्टीट्यूट हो, तो आप बिल्कुल रूप से उनकी वेरीफाई अच्छी तरीके से कर लें, क्योंकि अगर ऐसी स्थिति होती है तो बहुत सारी जगह ये होता है कि मैं पिछले एक वीडियो बनाया था जिसमें जानकारी देते नंबर ऑफ़ सीट की संख्या जितनी हो उतना पर ही अगर एडमिशन लिया जा रहा है तो बेस्ट है, आपकी कोई दिक्कतें नहीं होंगे। नहीं तो नंबर ऑफ सीट रहेंगे, मान लो 50 एडमिशन ले लिया 100, तो बाकी 50 का तो एग्जामिनेशन होगा ही नहीं, सिंपल सी बात है। तो यही हो सकता है, मे भी कई और भी कारण हो सकते हैं। अब जैसे कोई खास जानकारी अपडेट ऑफिशियली टाइप का आते हैं मैं बताऊंगा। साथ ही दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। कोई और भी जानकारी चाहिए या जिस टॉपिक पर आपको वीडियो चाहिए कमेंट में ज़रूर लिखिएगा। और आपका भाई चंदन का ये चैनल है, सब्सक्राइब करिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। हमसे जुड़ने के लिए टेलीग्राम ग्रुप में भी आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। डायरेक्ट मुझे मैसेज करके आप सारी बात को वहाँ से भी क्लियर कर सकती हो। चलिए वीडियो को समाप्त करता हूँ। Thank you.